तो यहाँ पे हम लोग देख लेते हैं Option Buying और Option Selling में डिफरेंस क्या है, क्या ऐसी चीज़ है जो इन दोनों को अलग करती है, कौन सा इनमें फ़ायदा है, कौन सा ज़्यादा ज़रूरी है, ये चीज़ें आज हम लोग जो है इसमें देखने वाले हैं। तो बिना टाइम वेस्ट किए हम लोग यहाँ पे देख लेते हैं। एक साइड हम लोग यहाँ पे बाइंग लिख लेंगे, एक साइड सेलिंग लिख लेंगे। तो यहाँ पे जो सबसे पहला जो टॉपिक आता है वो क्या आता है, पहला जो टॉपिक आता है कि कैपिटल इसमें कितन किसमें कितने की ज़रूरत होती है, जो कि नॉर्मली सबका क्वेश्चन होता है कि जो बाइंग है, हम जो बाइंग कर रहे हैं वो नॉर्मली दस हज़ार में हो जाती है, उसमें हमें ज़्यादा जो कैपिटल है वो नहीं चाहिए होती। लेकिन सेलिंग में जो कैपिटल है वो हमें ज़्यादा चाहिए होती है, वो उसमें जो है हमें लगभग जो है पचास हज़ार की कैपिटल तो चाहिए ही चाहिए। ये इसका जो है, ये मैं मान सकती हूँ कि हाँ, ये जो है इसका एक नेगेटिव पॉइंट हो गया कि इसमें कैपिटल ज़्यादा लगती है। ठीक है, कोई बात नहीं। जो दूसरा पॉइंट आता है वो क्या आता है कि इसमें जो बिल्कुल बहुत ही ये इजी है, हमें बाय करना है तो हमें सीई को करना है, सीई को बाय करना है और सेल करना है तो हमें पीई को सेल करना है, ये सिंपल है। लेकिन सेलिंग थोड़ा टफ पड़ता है। क्यों पड़ता है? क्योंकि समझिए कि अगर हमें जो है पीई को सेल करना है, अगर क्योंकि हमारा व्यू जो है यहाँ पे अपसाइड का है, अपसाइड का व्यू है तभी हम लोग सीई को सेल करेंगे। तो ये थोड़ा सा कंफ्यूजन क्रिएट कर देता है माइंड में कि हमें अगर अपसाइड का व्यू रखना है तो हमें सीई को सेल करना पड़ेगा और डाउन साइड का व्यू रखना है तो हमें सॉरी अपसाइड का व्यू रखना है तो पीई को सेल करना पड़ेगा और डाउन साइड का व्यू रखना है तो सीई को सेल करना पड़ेगा। तीसरी जो चीज़ आती है वो आती है प्रोबेबिलिटी प्रॉफिट्स की। तो इसमें प्रॉफिट्स की जो प्रोबेबिलिटी होती है वो कम होती है बजाय कि सेलिंग के। सेलिंग में जो है प्रॉफिट की प्रोबेबिलिटी हाई होती है। ये तीसरा पॉइंट हो गया। चौथा और सबसे इम्पोर्टेंट पॉइंट यहाँ पे क्या है, वो ये है कि इसमें रिस्क कितना है, कितना रिस्क है, मतलब हम उसको अच्छे से समझें कि रिस्क की तो दोनों ही है। मैं ये मान रही हूँ कि दोनों में ही रिस्क है, स्टॉप लॉस तो हमें दोनों में ही लेके चलना पड़ेगा, लेकिन इसमें बाइंग में जो है लॉस जो है वो लिमिटेड होता है, लेकिन सेलिंग में अनलिमिटेड लॉस है। तो एक बार हम लोग जो है इसको फिर से ओवरऑल समझ लेते हैं कि ये क्या है, कैसे है, डिटेल में हम इन पॉइंट्स को समझें। तो ये देखिए, पहले जो आया लो कैपिटल वाला तो सिंपल है कि हाँ इसमें दस हज़ार कैपिटल चाहिए, उसमें पाँच हज़ार कैपिटल चाहिए, इसमें कुछ ज़्यादा मंत्र वंतर नहीं पढ़ने हैं। बिल्कुल सिंपल सी है कि बाइंग में कम कैपिटल, सेलिंग में ज़्यादा कैपिटल।
जो दूसरी चीज़ आती है वो आती है कि पहले जो बाइंग है उसमें भी इतना सिंपल ही है कि भाई बाय करना है तो सी को बाय कर, सी को सेल कर दो, सेल करना है तो पी को सेल कर दो। लेकिन ये टफ क्यों है? क्योंकि मैं ये नहीं बोल रही टफ है, ये भी इजी ही है, लेकिन ये थोड़ा सा अपोज, जैसे कि मैंने आपको बताया कि अपोजिट वर्क करता है तो उसीलिए ये कंफ्यूजन क्रिएट करता है और इसीलिए ये लोगों को टफ लगने लगता है। तो इसमें अपोजिट ही करना है, कुछ अलग नहीं करना है उससे। और फिर तीसरा जो पॉइंट आता है वो आता है प्रोबेबिलिटी। इसमें लो क्यों है? क्योंकि इसमें सिर्फ थर्टी थ्री परसेंट चांसेस है कि मार्केट हमें प्रॉफिट दिखाए, क्योंकि अगर मार्केट साइडवेज है तो भी हमें जो है बाइंग में लॉस होगा। और वहीं अगर हम सेलिंग में देखें तो सेलिंग में जो है अगर मार्केट हमारे डायरेक्शन में है तो भी, और मार्केट जो है साइडवेज है तो भी हमें दोनों ही सिचुएशन में प्रॉफिट होने वाला है। तो सेलिंग में हमें सिक्सटी सिक्स परसेंट चांसेस मिलते हैं प्रॉफिट होने के, और बाइंग में सिर्फ थर्टी थ्री परसेंट चांसेस मिलते हैं, जो कि काफ़ी इंपॉर्टेंट है। और रिस्क की तो जनाब भाई दोनों है ही। क्यों है? क्योंकि बाइंग में जो कोई चीज़ अगर सौ रुपये की है तो वो कितनी हो जाएगी, ज़ीरो हो जाएगी ज़्यादा से ज़्यादा। तो ज़्यादा से ज़्यादा लॉस हमारा इसमें सौ रुपये का हो सकता है। वहीं अगर हम सेलिंग में देखें तो कोई जो सौ रुपये की चीज़ है वो हज़ार की भी हो सकती है, दो हज़ार की भी हो सकती है, इसीलिए अनलिमिटेड इसमें लॉस है। तो उसको हम कैसे बचा सकते हैं? स्टॉप लॉस से। तो स्टॉप लॉस तो लगाना ज़रूरी है, दोनों ही चीज़ों में लगाना ज़रूरी है। तो इम्पोर्टेंट चीज़ें आप लोगों ने यहाँ पे देख ली क्या क्या है। स्टॉप लॉस लगाना ज़रूरी है, रिस्क किसमें ज़्यादा ज़्यादा है, प्रॉफिट किसमें ज़्यादा ज़्यादा है। तो उम्मीद करती हूँ वीडियो समझ में आई होगी। Thank you.